ऐलो फ्रेंड्स बेמצ टू लेव इंटेट एन डेव चनल NEWी चनल में अपनों का बहुत बहुत वह था है तो दोस्तों कैसो आप लो दोस्तों आज तो आज का वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाला है बहुत ही most important वीडियो है आज कि इस वीडियो में बात करेंगा five healthy relationship tips के बारे में यहने कि एक अच्छा strong relationship कैसे build कर सकते हैं आप तो यहाँ पर five tips देंगे जनसे आप अपने रिलेशंशनसीप को बहुत ही अच्छा हेलदी सकते हैं बहुत ही इंट्रोंग बना सकते हैं फ़ीडियो ही बहुत ही कर पाएंगे और इंट्र सस्टोंड रीएक अधो से स्मझेंगे है तो कभी विकम्यूर नहीं होने देंगे चलिए बात करतें पहले पॉइंट की सब्सक्राइब हुए कि को यह दो प ?? relationship start करते हैं एक अच्छा सा relationship start होता है उसमें कुछ न कुछ गलतियां होगी जातीय है कुछ गतियां हो जाती है तो ये उनको आप सुईकार कर लेते हैं इस अफिजैसित कम फिजह उन्य पढता है वह healthy sopen關係 बना रहेता है ये आप उन गलतियों को बार-बार कुदेरते रहेंगे तो आपका relationship बहुत strong होने की बज़ाए वो एकनम कमजोर होता चला जाएगा और एक दिन तूट जाएगा तो यदि आपके relationship में कभी भी कोई ऐसी mistake हो जाती है मतलब गलती हो जाती है तो आप उसको सुईकार कलने हैं मतलब आप उसको मतलब सही करने की कोशित करें तो यदि ऐसा आप करते रहते हैं तो आपका relationship कभी भी कमजोर नहीं पड़ेगा और एक अच्छा relationship बना रहेगा हमेसा ध्यान रहें आपको admit your mistake आपको मतलब अपनी mistake अपनी गलतियों को सुईकार करते हैं मतलब कोई भी चोटी मुटी गलती हो जाती है तो आपको समय समय पर उनको sorry बोलते रहना अपने partner को आपका जो relationship पर उसको मतलब इतना importance देंगे मतलब हर बार कोई भी गलती पर आप sorry बोल देंगे सारे लोग क्या करते हैं अपनी feelings करते रहते हैं अपनी बात रखते रहते हैं अपने partner के सामने लेकिन उनकी feelings को सुनते ही नहीं की बातों को सुनते ही नहीं अपनी बात किये जा रहे हैं तो इसमें क्या होता है वो आपका partner आपके सामने अपनी feelings नहीं रख पाता है तो आप को भी पता ने लग पाता कि आप वो क्या चाहन रहा है आप ध्यान से उनकी बातों को भी सुनना है जिससे की आप उनकी feelings को समझ पाएं और आपका relationship अच्छा चलता रहा है मतलब दोनों की बातें आप अपनी बातें भी रख पाएं और वो भी आपकी बातें आपके सामने रख पाएं तो इस तरह से आपका relationship बहुत ही अच्छा healthy रहेगा कभी भी दरार नहीं आएगे दोनों में और बहुत ह कि अच्छे थे आप बिल्ड कर पाएंगे अब बात करतें थर्ड पाइंस की यह भी बहुत ही ध्यान से आपको इसको समझना है वी केरफुल परसन यानि कि एक अच्छे relationship में यह होता है कि आप अपने relationship की देखवाल बहुत अच्छी तरह से करें आपका जो partner है उसकी जो द कर रहे हैं आपको अपने relationship को लेका serious हैं तो be careful person आप अपने partner जो भी आपके साथ जो भी इंसान है उसकी careful मतलब care बहुत ज्यादा अच्छी से करेंगे जिससे उसको भी लगेगा अच्छा feeling से आएगी तो इस तरह से आपका relationship बहुत होता चला जाए बहुत ही strong होता है मतलब इस point को बहुत important point है यहां पर देखे relationship versus money रिष्टे को कभी भी पैसे money से नहीं तोलना चाहिए रिष्टे देखे आज कल क्या चला कि रिष्टों को मतलब पैसे से तो बना जरूर लेते हैं लेकिन वो टिक नहीं पाते हैं मतलब money से ब्यापार तो किया जा सकता है लेकिन रि relationship को कभी भी पैसों से ना तोलें ये बात आप ध्यान रखेगा मतलब money से तो ब्यापार हो जाता है लेकिन relationship कभी भी ज्यादा समय तक नहीं ठिकते हैं इस बात को आप ध्यान रखें और अपने relationship में सही समझ कर आप अपने relationship को आगे बढ़ाएंगे याद रखेंगे कि money से आप बिल्कुल compare नहीं करेंगे अपने relationship को तो आपका अच्छा relationship चलता रहेगा और healthy relationship रहेगा बात कते हैं five points की बहुत ही important point है इसको ध्यान से समझी गया है कि trust is very important in relationship में बिस्वास relationship में बहुत ही जरूरी है एक अच्छे relationship में बिस्वास होना ही चाहिए एक अच्छे relationship में बिस्वास नहीं होगा तो वो रिस्ता कभी भी टिक नहीं पाएगा तो यह आप आपको ध्यान होना चाहिए आप ध्यान रखते हैं कि आप relationship में बिस्वास जगाए रहते है को एक्तम टेश्ट होना चाहिए और आप अपने रिलेक्सिप को लेकर सीरियस रहेंगे उसको विश्वास दिलाए रहेंगे तो कभी भी आपका पर छोड़ के जाने की गलती नहीं करेगा और कभी भी मतलब आपके रिलेक्ष केमिंद दरार नहीं तो यह points आप ध्यान रखते हैं, तो आपका relationship बहुत ही अच्छा build हो जाएगा एक strong relationship में, तो ध्यान रखी यह 5 points आप अपलाई करें अपने relationship में और अपने relationship को एक अच्छा healthy relationship बना लिजेए, तो आई वप यह 5 points आपको पसंद आये होंगे, इंड में अभी तक आपने मारे व लाइक ने किया तो वीडियो को लाइक कर दीजीगा, यह आपकी कोई भी कमेंट वगरा है, लव लाइक को लेकर problems हैं, तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, आपकी problems का solution आपको अवस्थ दिया जाएगा, और इंड में अभी तक आपने हमारे facebook page को follow ने किया है, तो वीड हमारी एडी मिल जाएगी, महासरे मुझसे बात कर सकते हैं, तो आज के सिप्टियो में बस्तना है, मिलता है कि वीडियो में, थैंक्स पर वाचिंग, धन्माद दूस्तों